रौड की स्टोरी देखने से पहले हम लोग रौड के बारे में जान लेते हैं आखी रौड बच्चों को क्यों किड्नाइप करता है तो चलिए सुरू करते हैं ये कहानी रौड के पिता का नाम जौसेफ सुलिवन था जो एक आइसक्रीम फैक्टरी के मालिक थे वह रोज अपनी गारी से आइसक्रीम बेचने जाता था सभी बच्चों को रौड के पिता का आइसक्रीम बहुत पसंद आता था या देखकर रौड के पिता बहुत खुस रते थे आईस्क्रीम इतनी अच्छी थी कि दूसरे कमपनी का आईस्क्रीम विकना बंद हो गया था या देखकर सभी कमपनी का मालिक राड के पिता का रेसिपी बुक चुराना चाहते थे इसलिए एक दिन सभी कमपनियों के मालिक ने जौसेप के रेसिपी बुक चुराने के लिए बच्चों का सहारा लिया खिलोने और पैसे की लालस में छोटे बच्चे रोड के पिता की सक्टरी में घुस कर उसका रेसिपी बुक चुरा लिया रोड के पिता को जब यह बाद पता चला तो वह अपने फैक्टरी से खुद कर जान दे देता है पिता की मौत होते ही रोड को पता चलता है कि कुछ बच्चे उसके फैक्टरी में आईस्क्रीम की रेसिपी चुरा लिया है इसलिए उसके पिता आत्महत्या कर लिये है रोड को सभी बच्चों पर गुस्सा आ जाता है और वा सभी बच्चों को आईस्क्रीम बना देना चाहता है हैपी बड़े गुप्ता जी ठैंक्स मिस्रा जी लेकिन आपको याद था मेरा जर्म दिन हाँ गुप्ता जी लेकिन पार्टी कब मिलेगा आज रात में ही करेंगे पार्टी मिस्रा जी गुप्ता जी और मिस्रा जी बात करी रहे थे तभी गुप्ता जी को सौन का फोन आता है हाँ सौन क्या तुम वही रुको मैं भी आता हूँ क्या हुआ गुपता जी मिस्रा जी हमें सौन के घर जाना होगा क्यों अचानक क्या हो गया सौन के महले से बहुत सारे बच्चे गायव हो गए है गुपता जी और मिस्रा जी तुरंट सौन के घर निकल पड़ते हैं गुपता जी आज तो मुझे बहुत दर लग रहा है क्यों मिस्रा जी अपने चारों तरफ देखिए पूरा सनाटा पसरा हुआ है हाँ मिस्रा जी लगता है सहर में बच्चे की चोरी बहुत हो रही है साइद इसलिए लोग बहार नहीं निकल रहे हैं कुछी समय में गुपता जी और मिस्रा जी सौन के घर पहुँच जाते हैं सौन कुछ पता चला क्या आखिर बच्चों को कौन किड्नेप कर रहा है दर में एक हफ्ते से बच्चे गायब हो रहे हैं गुपता जी हमें पता लगाना चाहिए आखिर कौन बच्चों को किड्नेप कर रहा है हां मिस्रा जी लेकिन किड्नेपर कौन है या कैसे पता चलेगा सौन मेरे लिए आईस्क्रीम लेकर आऊना मुझे खाने का मन कर रहा है मिस्रा जी सौन अभी कहां से आईस्क्रीम लाएगा गुपता जी मैंने सौन के घर के बाहर एक आईस्क्रीम वेन को देखा था मिस्रा जी मेरे घर के पास तो कोई आईस्क्रीम बेचने आता नहीं है तुम कंजूस हो सौन रुको मैं लेकर आता हूँ अरे रुको मिस्रा जी हम दोनों यहां आईस्क्रीम खाने थोड़ी आए है गुपता जी के रोकने पर भी मिस्रा जी नहीं मानता है और आईस्क्रीम लेने के लिए घर से बाहर निकल जाता है तो गुपता जी आज आपका तो बड़े है हाँ सौन गुपता जी ये किसके चिलाने की आवाज है गुपता जी और सौन तुरन घर से बाहर निकलते हैं और वहां देखते हैं मिश्रा जी गायव है और आईस्क्रीम वेन तेजी से जा रहा है गुपता जी मिश्रा जी तो आईस्क्रीम लेने गया था न ये ice cream van तो जा रही है, तो मिस्टा जी है कहाँ? कहीं मिस्टा जी kidnap तो नहीं हो गया क्या, कौन kidnap कर सकता है मिस्टा जी को? सौन, मुझे समझ आ गया, मिस्टा जी और बच्चो को kidnap करने वाला कोई और नहीं ice cream बेचने वाला ही है गुपता जी अब मिस्रा जी का पता कैसे लगाएगे वो आईस्क्रीम वेन तो बहुत दूर निकल गई है सौन हमें आईस्क्रीम वेन का पता लगाना ही होगा तब ही जाकर हम मिस्रा जी का पता लगा पाएंगे तो गुपता जी अब क्या करें सौन हमें पूरा सहर में घुमना होगा क्योंकि वह आइस्क्रीम वाला फिर से किसी न किसी को किटनेप जरूर करेगा तब हम दोनों उसी समय उसे पकड़ लेंगे और इधर रॉड मिसरा जी को लेकर अपनी फैक्टरी पहुंच जाता है रॉड मिसरा जी को एक पिंजरे में कैद कर देता है जहां मिसरा जी की तरह कहीं लोग रॉड की कैद में होते हैं और फिर से अपनी वैन लेकर सहर की तरफ निकल जाता है गुपता जी मुझे तो अभी तक आइस्क्रीम वैन नहीं दिखी हां सौन लेकिन हमें हार नहीं मानना है पूरे सहर में कहीं तो कहीं जरूर दिखेगा वो आइस्क्रीम वैन गुपता जी और सौन आइस्क्रीम वैन को खोजने के लिए पूरा सहर का चक्कर काट रहे थे उधर मिस्रा जी को होस आ जाता है और अपने आप को पिंजरे में कैद पाता है मिस्रा जी देखता है वहाँ कई बच्चे पिंजरे में कैद है या देखकर मिस्रा जी दर जाता है गुपता जी के बहुत मना करने पर भी मिस्रा जी आइसक्रीम लेने चला गया था इसलिए मिसरा जी को अपने आप पर गुसा आ रहा था और उधर अचानक गुपता जी को रौड की वेन पर नजर पड़ती है सौन वहाँ देखो वो रहा आईस्क्रीम वेन चलो जल्दी उसे हमें पकड़ना है गुपता जी और सौन तुरंट आईस्क्रीम वेन के पास जाने लगते हैं और रौड बच्चों को पकड़ने के लिए आईस्क्रीम लेने के लिए बुलाता है हे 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 आ बच्चे ये लोरंग विरंग आईस्क्रीम ये तुम्हारे लिए बिल्कुल फ्री है जैसे ही एक बच्चा आइस्क्रिम लेने के लिए रॉड के पास आता है तबी रॉड अपने नाइट्रोजन गैस से बच्चे को जमा देता है तबी गुप्ता जी और सौन वहां पहुँच जाते हैं और रॉड पर हमला कर देते हैं रौट समझ जाता है गुपता जी और सौन को पता चल गया है उसके बारे में इसलिए गुपता जी और सौन को भी अब किड्नैप करना पड़ेगा रौट तुरंद उठकर सौन पर नाइट्रोजन गैस से हमला कर देता है जिसके सेलते सौन भी जम जाता है अब तुमारी वारी है अब क्या होगा गुपता जी के साथ क्या गुपता जी भी सौन की तरह जम जाएगा या रौट को सबक सिखाएगा या सब देखेंगे नेक्स पार्ट में अब तक के लिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कमेंट सेयर करें और नए है ते सब्सक्राइब करना ना भूलें